इस साल सतर्कता जागरूकता सप्ताह का विषय है सत्यनिष्ठा की संस्कृति से राष्ट्र की समृद्धि। एक रिपोर्ट।
देश में भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने के लिए विजिलेंस या सतर्कता की बहुत बड़ी भूमिका होती है। भ्रष्टाचार के खिलाफ जंग को और धार देने के लिए और कर्मियों के साथ साथ लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल देश में सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जाता है। जिस सप्ताह लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पड़ती है, उस सप्ताह में सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जाता है। इस साल 28 अक्टूबर 2024 से 3 नवंबर 2024 तक देश भर में सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जा रहा है। ये सप्ताह केंद्र और राज्य सरकारों के सभी विभागों में मनाया जा रहा है। इस साल सतर्कता जागरूकता सप्ताह की थीम है सत्यनिष्ठा की संस्कृति से राष्ट्र की समृद्धि। सार्वजनिक जीवन में ईमानदारी को बढ़ावा देने और भ्रष्टाचार मुक्त समाज हासिल करने के लिए देश भर में सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जा रहा है। सप्ताह का पालन मंत्रालयों, विभागों, सार्वजनिक उपक्रमों, बैंकों और अन्य सभी संगठनों में लोक सेवकों द्वारा शपथ लेने के साथ शुरू हुआ है। सप्ताह के दौरान भ्रष्ट आचरण के खिलाफ जागरूकता पैदा करने के लिए कई समारोह आयोजित किए जाएँगे। इसे शासन और सार्वजनिक प्रशासन में नैतिकता और पारदर्शिता की आवश्यकता के बारे में अधिक संवेदनशीलता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। इस साल के सतर्कता जागरूकता सप्ताह को लेकर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अपने एक संदेश में कहा कि सत्यनिष्ठा की संस्कृति से राष्ट्र की समृद्धि, ये विषय बताता है कि अखंडता ही हमारे देश की आर्थिक समृद्धि और सामाजिक कल्याण की नींव है। इससे समावेशी विकास को बढ़ावा मिलता है। ये सुनिश्चित करता है कि विकास का लाभ समाज के सभी वर्गों तक पहुँचे। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संदेश में कहा है कि पिछले 10 साल में हमारा फोकस तकनीकी और ई गवर्नेंस का उपयोग करके पारदर्शी और जिम्मेदार व्यवस्था तैयार करने पर रहा है। हमने नैतिकता और अखंडता की आत्मा को हमारे संस्थानों को मजबूत करने के लिए आगे बढ़ाया है। Bureau report, DD news.